नागपुर शहर में बीते चार दिनों से एक के बाद एक हो रही हत्त्य की वारदात पर लगाम लगाने के लिए शहर पुलिशाइक तामितेश कुमार दिन रात एक कर रहे है तो वहीं दूसरे और हत्त्य का सिलसला रुपने का नाम नहीं ले रहा सुमवार को जबजोर देने वाली चिमावाई पेड हत्त्य कान के बाद मंगलबार के दिन भी फिर से एक हत्त्य के वारदात जगनारे चोकस्तित नागनदी नाले पुर भी इस वारदात को पूछी घंटे हुए थे कि इस बिच फिर से एक उधवार को जरिपटका थाने में आने वले भीमनगर जोपड़टी परिसर में 35 साल के शेश्राव किशंद बंसोड की तेज हत्यार से हत्त्य कर देगी बता जाता है कि पुराने विवाद में अभय नायनेश्वर लाणगे नामक युवक ने शेश्राव पर हमला किया और उसे मौत के घाट उतार दिया पुलिस सुत्रों से मिली जानकरी के अनुसार भीमनगर नाराजोपड़पटी परिसर में शेश्राव बंसोड अकेले रता था कुछ वर्ष पहले शेश्राव का आरूपी अभय लाणगे के साथ विवाद हो गया था तब से आरूपी उसे जान से मारने का मौका धून रहा था मंगलवार की रात को शेश्राव के घर का दरवाजा खुला होने से अभय उसके घर पहुचा और तेज हतियार से उस पर प्रहार कर दिया शेश्राव के शोर मचाने के बाद अभय वहाँ से भाग गया इसके बाद पड़सुया ने घायल शेश्राव को उपचार के लिए मेयोप में भरती करा दिया बुद्वार सुभश उपचार के दोरां शेश्राव की मौत हो गई बताय जाता है कि शेश्राव अपरादिक प्रवरुति का था उसके खिलाब पुलिस में कई मामले दर्ज है जरेपट का पुलिस मामले की जांच कर रही है महारश्ट के उपराजहनी नागपूर शहर देश का दूसरा क्राइम क्रेपिडल कहा जा रहा है एक और सट्टा दारू और अवेद माफिया उपर लगातार कारवाई पुलिस द्वारा की जा रही है और दूसरी तरफ लगातार हो रही हत्या के वार्दा से नागपूर के सीपी अमतिश कुमार के महनत पर पानी फेरा जा रहा है कही न कही पुलिस के कार्य प्रनाली पर भै सवाल खड़े हो रहे है